प्याज की बढ़ती कीमतों ने आम आदमी की थाली का स्वाद बिगाड़ के रख दिया है। इस वक्त मैं लखनऊ में नरही सब्जी मंडी में मौजूद हूं और आज यहां पर जो प्याज है उसकी कीमत 100 रुपए प्रति किलो बताई जा रही है, जबकि यही प्याज एक हफ्ते पहले 70 रुपए प्रति किलो की दर से बाजार में उपलब्ध था और इसका सीधा असर आम आदमी के बजट पर पड़ रहा है, उसकी जेब पर पड़ रहा है। हमारे साथ एक महिला मौजूद है, उनसे बात करेंगे। क्या नाम है मैडम आपका?
ममता बिष्ट।
मैम मुझे ये बताइए कि प्याज आज 100 रुपए किलो बिक रहा है, पहले भी आपने खरीदा होगा, कितना फर्क पड़ रहा है?
जी जी, काफ़ी फ़र्क है। मतलब हफ्ते 10 दिन में ही काफ़ी अंतर आ गया है। 70-80 रुपए से 100 रुपए तक पहुंच गया है। हाँ, तो बजट तो गड़बड़ाएगा ही। तो ये तो एक आम आदमी के लिए तो बहुत परेशानी की बात है। तो सरकार को इस तरफ ध्यान देना चाहिए, क्योंकि मैं असल में बाकी सब मुद्दों से तो कोई मतलब नहीं है आम आदमी को। आम आदमी को सबसे ज़्यादा जो तकलीफ़ है वो इन्हीं सब चीज़ से है, महंगाई, बेरोज़गारी, इन्हीं सब चीज़ों से तकलीफ़ है। तो इन्हीं पे ध्यान देना चाहिए।
तो ये जो सब्जियां महंगी हुई, प्याज के दाम बढ़ गए, इससे किचन पे कितना फर्क पड़ रहा है?
नहीं, ऑफ कोर्स किचन पे तो पड़ेगा ही, और सिर्फ प्याज नहीं बाकी सब्जियां भी अगर हम देखें तो ओवरऑल तो सब में फ़र्क पड़ा ही है थोड़ा बहुत। सब तो हो ही गई है महंगी।
तो आप लोगों ने खरीदारी कम कर दी क्या प्याज की, कि उतने ही ले रहे हैं?
अब देखिए, जो खाने की चीज़ है तो वो तो लेनी ही लेनी है, अब चाहे मन मार के लें कैसे भी लें।
हाँ हाँ
तो बजट ज़रूर गड़बड़ाया है, पर इसको हम कम नहीं कर सकते। ये तो नेसेसिटी वाली चीज़ें हैं, ज़रूरत है इन सब चीज़ों की, कोई लग्जरी तो है नहीं है।
हाँ हाँ।
तो इस मतलब करना ही करना है, चाहे कैसे कहीं हो।
सरकार से क्या उम्मीद है?
सरकार से उम्मीद है कि शायद इस तरफ ध्यान दे तो अच्छा होगा। यही उम्मीद है कि थोड़ा सा ध्यान दें कि महंगाई कम हो।
बिल्कुल ठीक बात है। तो ममता जी हैं जिनका साफ तौर पर ये कहना है कि प्याज की कीमत जिस तरह से बढ़ी है उसका सीधा असर आम आदमी के किचन पर पड़ रहा है। और सबसे खास बात यह भी है कि जिस तरह से रेट बढ़े प्याज के, उसके बाद किचन पर उसका सीधा असर देखने को मिला। हमारे साथ दुकानदार भी मौजूद है। भैया क्या नाम है आपका?
सुरेश कुमार।
सुरेश, मुझे बताओ कि आज प्याज कितने रुपए किलो बेच रहे हो?
प्याज आज 100 रुपये किलो है सर,
हाँ, और एक हफ्ते पहले क्या रेट था?
70 रुपये किलो।
क्या वजह है अचानक इतना महंगा हो जाने की?
माल ना आने के ऊपर है सब।
हाँ
जो लोग ट्रक लगाए रखे रहे वो उनके पास 10-10 पैकेट 5-5 पैकेट प्याज बची है, माल ही नहीं आ रहा है सर, क्या किया जाए।
हाँ हाँ हाँ।
उन लोगों से जो कहो तो कहते माल नहीं आया है, जो यही है मेरे पास ले जाओ, ले जाना ले जाइए। आधी प्याज तो सड़ी निकल जाए, जो नई भी प्याज आ रही है वो ट्रक में ही है, 4-5 दिन लग जाता है आने में, आधी प्याज सड़ी निकल जाती है। तो लोगों बचत तो उसी में से निकालेंगे, क्या करेंगे।
तो दुकानदारी में फर्क पड़ा क्या?
दुकानदारी पे बहुत फ़र्क है। फ़र्क ये है कि जो 1 किलो लेते थे वो पाव में आधा किलो ले जा रहे हैं। गरीब आदमी तो खा ही नहीं पा रहा, कह रहा मैं बगैर प्याज के खा लूँगा, प्याज नहीं खा पाऊँगा, इतनी महंगी। 100-200 कमाने वाला वो प्याज कहाँ से खाएगा।
बिल्कुल ठीक है। तो ये दुकानदार हैं जिनका साफ तौर पर यह कहना है कि पहले जो दुकानदारी प्याज को लेकर होती थी उसमें भी काफ़ी गिरावट आई है, यानी जो पहले लोग 1 किलो 2 किलो लेते थे वो अब आधा किलो और पाव भर खरीद कर काम चला रहे हैं। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जिस तरह से तेज़ी से बाजार में प्याज के दाम बढ़े हैं उसने कहीं ना कहीं आम आदमी का बजट भी बिगाड़ दिया है। कैमरा पर्सन सचिन सैनी के साथ अशोक तिवारी, लखनऊ, News24.